Zee Business की तरफ से आपके लिए एक Exclusive रिसर्च का, और वरुण दुबे हमारे साथ कार्यक्रम में हो रहे हैं शामिल, बताने के लिए आपके लिए बेहतरीन और Exclusive रिसर्च। वरुण, बताइए अपनी रिसर्च।
डेफिनेटली अनिल जी, तो रिसर्च है MMTC पे।
ओके।
और क्योंकि जो हमने सुबह खबर दी कि किस तरह से इसका विनिवेश जो है अब जल्दी हो सकता है, तो उसके बेसिस पे हमने रिसर्च की और ये जानने की कोशिश की कि एक्चुअली नीलाचल इस्पात का वैल्यू क्या है और इसकी MMTC में कितनी वैल्यू है और उसके चलते MMTC की फेयर वैल्यू क्या है। देखिए, नीलाचल इस्पात का जो हिस्सा बेचा जा रहा है वो करीब 10 से बारह हजार करोड़ के आसपास बेचा जा रहा है और माना जा रहा है कि बारह हजार करोड़ के आसपास ही बिक्री जो है वो हो जाएगी। अब इसमें नीलाचल इस्पात का करीब forty nine point seven seven eight percent के आसपास का हिस्सा है, यानी कि बारह हजार करोड़ में अगर ये हिस्सा बिकता है तो MMTC को मिलेंगे करीब छह हजार करोड़ के आसपास के। अब इस छह हजार करोड़ का MMTC क्या करेगा? एक बात है कि ये डिविडेंड दे सकता है, लेकिन इन्होंने अपने एनुअल रिपोर्ट में कहा था कि हम जो पैसा मिलेगा उसका कुछ इस्तेमाल जो है वो अपने कर्ज को कम करने में भी करेंगे। अब MMTC पे अगर आप कर्ज देखेंगे, हालांकि इन्होंने पिछले दो क्वार्टर के रिजल्ट्स नहीं दिए, लेकिन उसके पहले अगर कर्ज देखेंगे तो वो आता है करीब चौबीस सौ करोड़ के आसपास का। अगर इन्होंने चौबीस सौ करोड़ के आसपास का कर्ज चुका भी दिया तो भी कंपनी के पास बचेंगे करीब तीन हजार छह सौ करोड़ के आसपास के। अब इनकी वैल्यू अगर आप निकाले, अगर पूरा का पूरा छह हजार करोड़ अगर ये कंपनी डिविडेंड देती है तो प्रति Share जो वैल्यू निकल के आती है वो है चालीस रुपए आपको डिविडेंड मिल सकता है। अगर इन्होंने कर्ज को पूरा का पूरा भर दिया और उसके बाद जो पैसे बचे उसका डिविडेंड दिया तो डिविडेंड निकल के आता है चौबीस रुपए प्रति Share का। इस कंपनी की जो कुल सेल्स है वो करीब छब्बीस हजार करोड़ के आसपास की है। मार्केट कैप टू सेल्स अगर आप निकालेंगे मौजूदा मार्केट कैप के हिसाब से तो वो आता है करीब जीरो पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास का। देखिए, डिस्काउंट सबको मिलता है, नो डाउट ये ट्रेडिंग कंपनी है, होल्डिंग कंपनी को भी डिस्काउंट मिलता है, लेकिन सत्तर परसेंट के आसपास का डिस्काउंट किसी को नहीं मिलता जिस डिस्काउंट पे कंपनी ट्रेड कर रही है। और इससे भी बड़ी बात जो है, नीलाचल इस्पात जो है पिछले रिजल्ट्स निकाल के आप अगर देखेंगे तो लॉस मेकिंग है, जिसके कारण कंसोलिडेटेड बेसिस पे इस कंपनी का लॉस जो है वो बढ़ जाता है। अगर वो निकल जाता है तो जो लॉसेस है इस कंपनी के कंसोलिडेटेड बेसिस पे वो कम हो जाएंगे, जो डेट ये भरेंगे उसके चलते जो Finance कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगा, उसके चलते कंपनी की जो ओवरऑल फाइनेंशियल्स है उसमें काफी सुधार होगा। और अगर नीलाचल इस्पात को निकाल दे और केवल उसके बाद मार्केट कैप टू सेल्स निकाले तो वो करीब जीरो पॉइंट जीरो सिक्स टाइम्स के आसपास आता है, जो कि एकदम ही नेग्लिजिबल है। इसके लिए हम कह रहे हैं डिविडेंड आएगा और यहां से अगर डिविडेंड और इस कंपनी की दोनों की वैल्यू निकाली जाए तो वो आती है अस्सी से सौ रुपए की। अब अस्सी से सौ रुपए क्यों अनिल जी, वो भी मैं बता देता हूँ।
हम्म,
सौ रुपए इसलिए क्योंकि चालीस रुपए का आपका डिविडेंड आएगा और पचास साठ रुपए के आसपास की इस कंपनी की फेयर वैल्यू है। और अगर आपने जो पैसा मिलने वाला है उसका आपने डेट पूरा भी भर दिया, जो कि होगा नहीं, बट हमने मैक्सिमम ले लिया है कि पूरा भर दिया, तो भी चौबीस रुपए डिविडेंड आएगा, तो एटी फोर रुपीज की वैल्यू है।
हम्म।
तो इसके लिए और अनिल जी जीरो डेट अगर आप कर लेते हो तो आपके फाइनेंशियल वैसे सुधर जाएंगे, तो आपकी वैल्यू वैसे ही बढ़ जाएगी।
अगर जीरो डेट भी कर ले तब भी चौबीस रुपए तो डिविडेंड आ सकते। हाँ, करेक्ट, क्या बात है। तो ये तो बहुत ही बेहतरीन इन्वेस्टमेंट ग्रेड स्टॉक बन सकता है उस लिहाज से अगर आप देखें तो, गजब का, बहुत ही तगड़ा।
आप जो कह रहे थे री रेटिंग कैंडिडेट हो सकती है ये खबर इसके लिए।
हम्म, ये री रेटिंग कैंडिडेट
और ये
ऐसा दिख रहा है।
बिल्कुल।
अनिल जी हमने सबसे मिनिमम वैल्यू निकाली क्योंकि लॉस मेकिंग तो हमने पी पे नहीं निकाला, सबसे मिनिमम वैल्यू निकाली।
हम्म।
जिस दिन ये प्रॉफिट में आएगा फिर आप पी देखोगे तो कितने का पी पे ट्रेड करेगा, दो तीन।
हम्म करेक्ट। तो अगर दो तीन, हाँ ये भी पी मल्टीपल दे, ओके, तो वैल्यू काफी है।
से भी आएगा। करेक्ट,
और सबसे बड़ी बात है वैल्यू अनलॉकिंग हो रही है।
अनलॉकिंग।
वैल्यू बहुत सारी कंपनियों में होती है, सालों साल दशकों तक रहती है, लेकिन जब तक वैल्यू अनलॉकिंग ना हो तब तक फिर कुछ हो नहीं पाता।
हम्म जी। हम्म।
तो ये एक स्टॉक है।